मैं भारत को भारती अताकी माननता के आधार पर फिर से खड़ा करना चाहता हूँ उस काम में लगाओं चाय के बारे में जानकरी देखुम है चाय जो है ना आपके देश का उत्पादन नहीं है पहली बात जानकरी के लिए उन्ग्रेज आये थे जब इस देश में तो चाय का पौधा साथ ने लाए थे और उन्होंने भारत में कुछ ऐसे इस्थान है जो अंग्रेजों के अनुकूल जहां ठंड जादा पड़ती है उन इस्थानों पर पहाड़ियों पर चाय के पौधे लगवा लिए तो उसमें से चाय होने लगी अंग्रेज अपने साथ चाय लेके आये थे भारत में चाय कभी बुली नहीं सत्रे सो पचास के पहले इस देश में एक भी चाय का कहीं नाम निशान नहीं था Britishers आये East India Company लेकर तो उन्होंने चाय के बढ़ान लगाए उन्होंने अपने लिए लगाए क्यों लगाए चाय एक मेडिसिन है इस बात को ध्यान से सुने चाय एक मेडिसिन है लेकिन सिर्फ उन लोगों के लिए जिनका ब्लड प्रेशर लो रहता है सिर्फ उन लोगों के लिए जिनका ब्लड प्रेशर लो रहता है चाय मेडिसिन है और जिनका ब्लड प्रेशर नौरमल और हाई रहता है चाय उनके लिए जहर है स्वाइथे निस्पिकर में है चाय भठापा कम करती है बता रहो न आगे बढ़ते हैं चाय उन सब के लिए जिनको blood pressure कम रहता है अमरुथ है, medicine है, low BP वाला की लेकिन चाय उन सब के लिए जहर है जिनको BP high रहता है या नॉर्फन रहता है अब अंग्रेजों की एक समस्या है आज भी है वो हजारों साल से सभी अंग्रेजों का BP low है सिर्फ उंग्रेजयों का लोगोंका फ्रेंच लोगों का जर्मन लोगों का स्विडिश लोगों का डैनिश लोगों आ 12 का बहुत धंड़ इलाकें थे एक बात पूरी हो जाएथ अंग्रेज और अंग्रेजों के आसपास के सारे देश दुनिया के इस हिस्से में रहते हैं जहां ठंड बहुत है साल में 6 महीने सूरज में इतनी ठंड है और आप अगर उनके आप टेमपरेचर रेंज देखेंगे तो माइनस 40 उनकी लोएस त्रेंज है माइनस 40 रिणात्मक रूप से शुन से भी नीचे 40 दिग्री शुन से भी नीचे 30 डिग्री 20 डिग्री 22 डिग्री 25 डिग्री 15 डिग्री ये टेमपरेचर उनकी आप 6 महीने रहता सूरज मिकलता नहीं छे महीने धुन्द ही धुन्द रहती है आसमान में ये इनकी सबसे बड़ी तकलीफ है अंग्रेजों की और अंग्रेजों के आसपास के देशों जादा धंडे इलाके में पोई भी रहेगा उसका बीपी लो हो जाएगा आप भी करके देख लें मैंने किया एक बार एक बार मैंने ये एक्सपरिमेंट अपने ऊपर किया बरफ मगाया मैंने वो बरफ की सिल्ली आती है ना वो मगाया और चारो तरफ सिल्ली लगा के अंदर मैं लेट गया mi-p ने से पहले गहना मेरा बी-पी चेक कर लिया और लेड गया तीन मिनट के बाद ही मेरा बी-पी लू होना शुरू हो गया तीन मिनट से 6 मिनट में इतना लो हो गया कि मेरी दम निकल जा ऐसी हालत हो गई आठ दस मिनट में ही मुझे बरफ से बाहर आना पड़ा फिर बीपी चेक किया मैं कलपना नहीं कर सकता इतना लो था इतना लो था फिर मेरे समझ में आ गया कि मेरे से ज़्यादा बिचारे तों अंग्रेज हैं जो बरफ की सिल्वियों में छे महीने रहते चार तरफ बरफ रहती है छट पे बरफ रहती है सड़क पे बरफ रहती है इधर बरफ रहती है उदर बरफ रहती है इतनी बरफ होती है कि गाड़ियां बरफ में दब जाती है फिर उनको स्पेशल अभ्यान चलाना पड़ता है बरफ को तोड़ने का सारी सरकारों का बड़ा वजट तो बरफ तोड़ने में खर्च होता है कनाड़ा, अमेरिका अगरा तो वो लोग सच में बरफ में ज्यादा रहते हैं ठंड बहुत है ब्लेट प्रेशर बहुत लो होता है अब तुरंट ब्लड को इस्टी मुलेंट चाहिए अगर बीपी लो हो गया इतनी ठंड बढ़ दे इस्टी मुलेंट चाहिए तुरंट बीपी बढ़ने के लिए तो चाय उसमें सबसे अच्छी है दूसरे नमबर पे कॉफी तो चाय और कॉफी उन सब के लिए बहुत अच्छी है जो ठंड वाले इलाके में रहते हैं और भारत के ऐसे कई इलाके हैं जहां बहुत ठंड पड़ती है अगर मैं जबू कश्मीर में जाकर ये व्याक्यान दोगा तो लोगों से कहूँगा चाय पियो कॉफी भी पियो क्योंकि उनके लिए वो मेडिसिन है आपको अगर मैं लेक्चर करूँगा तो आपको बोलूँगा आप मत पियो क्योंकि आप इतने बरफ वाले इलाके में नहीं रहते हैं आपके हाँ थोड़ी थंडी है वो भी साल में 10-15 दिन की है वो 10-15 दिन तब होते हैं जब कोहरा बहुत पड़ता है हाथ पर आपके गल्ले लगते हैं तेंपरेचर माइलस जीरो या जीरो के नीचे आजाता तब आपके हाँ शाइद 2-4 दिन पांच दिन ऐसे आते हैं कि आप चाय पी लो कॉप ची लो क्योंकि उस समय बीपी बहुत लो है लेकिन पूरे साल चाय पीना और every time is tea time ये सबसे खतरना है सुबह उठते ही चाय पीना कई लोग तो कहते है चाय नहीं पी है ये तक तो पॉड़ी भी नहीं कर सकते है ये तो बहुत खतरना ये तो बहुत कहते है इसलिए उठते ही चाय पीने का अगर आपकी आदत है इसको बदलिए नहीं तो क्या होगा मैं आपको बताता हूँ अगर लो बीपी आपको नहीं और प्लड प्रशन नॉर्मल है चाय पीना आप जारी रखते हैं दीरे दीरे हाई होना शुरू हो और वो हाई होते होते फिर आपको गोलियों तक लेके जाएगा फिर डॉक्तर गोलिया विकेंगी तो उसको भी कमिशन मिलने वाल है तो आप या तो जिसाइद कर लो कि जिन्दगी वर ब्लड प्रशर की गोलिया खाके जिन्दा रहना तो चाय पीते रहें और अगर जो नहीं खानी है तो चाय पहले छोड़ें दूसरी ही जानकर यह और हूं कि आपका पेट बहुत अंगली होता है आप जानते हैं क्योंकि हम गरम देश में रहने वाले लोगों का जो पेट है वो नॉर्मल ऐसीडिटी से थोड़ा उपर रहता है ठंड वाले लोगों का नॉर्मल ऐसीडिटी से भी बहुत नीचे रहता है वानिक उनका जो ब्लड है उसकी एस कभी कभी 7.2 कभी 6.8 तक चला जाता ऐसीडिटी में लेकिन यूरोप और अमेरिका में तो प्लस एट और एट के आगे रहता है तो उनका ब्लड जो है न थोड़ा सा एलकलाइन यूरोपियम दो होगा और चाय ऐसीडिक है तो एलकलाइन ब्लड को थोड़ा ऐसीडिक करने म में और जाना फुले बनाते हैं तो जीवन का सरो नाश करते हैं इसलिए चाय आपके लिए नहीं है और मैं एक आखरी जानकारिया आपको देना हूँ बगवाद ने जो चीजने आपके नस्दीक में पैदा की है वही आपके खाने पीने के لिए अच्छी है जो चीजे आप स किलो मीटर का एक सरकंफरेंस बनादी है आपकी जरूरत की हर चीज वहां होती है वह आपके लिए सबसे अच्छी है और हजारों मील दूर नील गरी की पहाड़ियों में जो चाय होती है या करनाटक के कुर्ग एरिया में जो कॉफी होती है वह आपके लिए मुफीद नहीं है क्योंकि हर बस तू आगो हवा के हिसाब से होती है जहां जिसकी जरूरत है वहीं वो चीज होती है कुझ्छे अरिया में कॉफी की बहुत जरूरत है क्योंकि लोग फीए तो वहां कॉफी होती है पत्याला और आस पास-प्र्थि笑 का कितना भी प्लानटेशन करेंगे होती क्योंकि काफी की हमें जरूरत नहीं है यह तो गरबड़ी क्या हो गई कि ट्रांस्पोर्टेशन के साधन इतने हो गए तो दुनिया में जहां भी जो कुछ होता है हम उसे हासिल कर लेते हैं लेकिन वो शरीर की अनुकुल नहीं अब एक और चोटी सी बात कि हमारे आसपास के जानवरों और पक्षियों को जरा अब्जर्व करें वो चाय पीते हैं क्या मैंने बहुत पिला के देखा है नहीं पीते कोई पक्षी चाय नहीं पीता कोई पक्षी काफी नहीं पीता मेरे घड़का पालतू कुत्ता भी नहीं पीता है वो भी इदर उदर कर देता चाय रख अपने को समझे तो बहुत खोश्यार है कि हम बहुत इंटेलिजेंसी प्रॉब्लम हमारी इंटेलिजेंसी की नहीं है सेंसलेस हो तो आप थोड़े सेंस में वापस आईए चाय कॉफी छोड़िए फिर आप बोलेगी कैसे छूटेगा स्वामी जी का एक सूत्र बता समुख चाय छोड़ लेगा स्वामी जी कहते हैं चाय पीकर जो नुकसान आपने किया है उसकी भड़पाई भी हो जाएगी और चाय भी छूट जाएगी चाय पीकर आपने किया किया आपके ब्लट को ऐसे डिट बना लिया अम लिये बना गया अब इसको बापस आपको चार ये बनाना पड़ेगा तो सबसे अच्छी चीज है अर्जुन चाल का पाउडर उसका कारहा बना के पीज़े चाय जिब को छोड़ने है घराए वाले को सब्सकार करें को बोलेगा चाय चाल का पाउडर दे रहे हो जो है जो चाय छोड़ना चाहते हैं और जिनोंने चाय पीकर नुकसान कर लिया अपने शरीर का और नुकसान फिर ठीक करना चाहते हैं उसके लिए सबसे अच्छी आयुवेडिक दवा है अर्जुन चाल आप जाते हैं अर्जुन चाल कहीं भी मिलती है 35-40 रूपर किलो की है स्वामी जी का यहां अगर केंद्र होगा सेवा केंद्र वहां से ले लीजे अर्जुन चाल का पाउडर मिलता है उसको कारा बनाना आप सब जानते हैं पानी में डालके उबाल दीजे थोड़ा उसमें चाहे तो शक्कर मिला दीजे बहुत अच्छा तयार होता है टेस्ट उ आपने पी लिया तो मैं आपको 99 परसे गारेंटी देता हूं चाय चूट जाएगी और चाय पीकर जतना नुकसान आपने कर लिया वह सारा नुकसान उससे कबर आपके ब्लड में एसिडिटी कम कर लेगा और आपके ब्लड को एलकिलाइन कर लेगा और मज़े की बात यह है क कि ब्लड की एसिडिटी बढ़ते ही कॉलेस्टरॉल ट्राइगिलिस्राइड यह सब बढ़ने लगते हैं और ब्लड की एसिडिटी घटते ही कॉलेस्टरॉल और ट्राइगिलिस्राइड सब घटने लगते हैं माने हर्ट अटेक से बचना है तो भी अर्जुन की छाल ही चलि कर रोजेज्य चाहिके मिकलु दोनों एल्किलाइने उनकी चट्नी डाविस बहुत अच्छा तयार होगा तो ऐसे बीसियों परहके काड़ी है एक हमारे भारत देश में गाहितरी परिवार नाम की बड़ी संस्था है उनका प्रत्या पे आता है वो भी बहुत एल्किलाइन है वो चाय का बहुत अच्छा वि जल्ब है तो फिर आपको रिश्टेदार आते हैं रिलेटिवस आते हैं तो आप खानते आपके ल gonna feels the one बाइब यहाल कोफी तो बिल्कुल चाही मत दीजिस पेह within को test